नमस्कार, स्वागत है आपका वेब दुनिया समाचार में। बात करते हैं अब तक की बड़ी खबरों की। छब्बीस ग्यारह मुंबई आतंकी हमले की आज सातवीं बरसी। देश की औद्योगिक राजधानी में ठीक सात साल पहले आज का ही वो मनहूस दिन था जब आतंकवादियों ने पूरे शहर में खूनी खेल खेला था। छब्बीस ग्यारह का दिन जब भी आता है तब मुंबई की छाती पर दिए गए जख्म एक बार फिर हरे हो जाते हैं। छब्बीस नवंबर दो हज़ार आठ ये वही रात थी जब पूरी मुंबई थम सी गई थी। पाकिस्तान से आए दस आतंकियों ने साठ घंटों तक मुंबई में खून की होली खेली, जिसके कारण एक सौ छियासठ बेकसूर लोगों की मौत हुई थी और तीन सौ से ज्यादा लोग घायल हुए थे। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने आज सुबह नरीमन पॉइंट जाकर मुंबई हमले में मारे गए लोगों को श्रद्धांजलि दी। बीसीसीआई ने मांगी पाकिस्तान श्रृंखला पर सरकार से स्वीकृति। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने दिसंबर में श्रीलंका में पाकिस्तान के खिलाफ श्रृंखला खेलने के लिए केंद्र सरकार से आधिकारिक तौर पर स्वीकृति मांगी है। बीसीसीआई सचिव अनुराग ठाकुर ने इसकी पुष्टि करते हुए कहा कि अब गेंद भारत और पाकिस्तान की सरकारों के पाले में है, क्योंकि बीसीसीआई और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड दोनों को अपनी सरकारों से अगले महीने होने वाली श्रृंखला के लिए स्वीकृति का इंतजार है। संसद का शीतकालीन सत्र आज से, संविधान दिवस पर होगी चर्चा। संसद का शीतकालीन सत्र आज से शुरू होने जा रहा है। संसद के शीतकालीन सत्र के पहले दो दिन संविधान दिवस पर संसद के दोनों सदनों में छह छह घंटे चर्चा होगी, क्योंकि संविधान निर्माता बाबा साहेब अंबेडकर की एक सौ पच्चीसवीं जयंती है। आज के दिन ही देश में संविधान लागू किया गया था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संविधान दिवस पर देशवासियों को बधाई देते हुए संविधान बनाने में योगदान देने वाले महान लोगों को नमन किया है। मोदी ने कहा कि बाबा साहेब अंबेडकर के बिना संविधान अधूरा है।